हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ ब्रेड से बने नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जो tasty होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा healthy भी है और इसे हम सिर्फ एक चम्मच तेल में बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने चार ब्रेड की स्लाइस ली है। तो यहाँ पर जो हमने ब्रेड ली है वो वाइट ब्रेड है, आप ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ब्रेड को हम छोटे-छोटे से पीस कर लेंगे। आप हाथों से भी इसके छोटे-छोटे से पीस करके यूज़ कर सकते हैं, पर इस तरह से ना ब्रेड देखने में अच्छी लगेगी। ये देखिए इस तरह से। तो सारी ब्रेडों के पहले इसी तरह के छोटे-छोटे से क्यूब में हम काट लेंगे। तो चलिए पहले इसको हम काट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अक्सर घर में दो से तीन ब्रेड के पीस बच ही जाते हैं, तो आप इस नाश्ते को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो एक बड़ा सा हमने बाउल लिया है और इसमें ब्रेड के सारे पीसेस को हम डाल देंगे। और अब इस नाश्ते को healthy बनाने के लिए कुछ सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पर सीजन की जो भी सब्जियां हैं वो हमने यहाँ पर ली हैं। तो दो चम्मच हमने बारीक काट के गाजर ले ली है, दो ही चम्मच शिमला मिर्च, दो चम्मच टमाटर है जिसके बीज हमने निकाल कर बारीक काट लिया है। और यहाँ पर हमने खीरे का भी यूज़ किया है, तो खीरे को भी हमने छोटे-छोटे पीस में काट रखा है। और अब इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देते हैं और आधी चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर भी हमने डाल दिया है। और हल्के हाथ से सभी सब्जियों को ब्रेड में मिक्स कर देंगे। तो बहुत हल्के हाथ से मिक्स करिएगा जिससे ब्रेड हमारी टूटे नहीं। तो ये देखिए इसको अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। और अगर फ्रेंड्स आप इसमें और भी कोई सब्जी डालना चाहें ना तो वो भी डाल सकते हैं। बाइंडिंग के लिए इसमें दो चम्मच हम बेसन डालेंगे। सिर्फ बाइंडिंग के लिए इसे हम डालेंगे, ज़्यादा बेसन इसमें हम नहीं यूज़ करेंगे। नमक डालेंगे तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा और वापस से अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो सब्जियों में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, तो एक बार इसे अच्छे से इसी तरह से मिक्स करेंगे और उसके बाद ज़रूरत पड़ेगी तो हम पानी डालेंगे। तो एक इसको हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर वन फोर्थ कप हमने पानी लिया है, पर एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। तो चम्मच से ये अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है तो इसे हाथों से ही मिक्स कर देते हैं। और ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से इसे मिक्स कर रहे हैं जिससे ब्रेड जो है ना वो हमारी मैश ना हो। तो हल्के हाथ से इसे मिक्स कर रहे हैं। और फ्रेंड्स इसमें हमने प्याज का यूज़ नहीं किया है। अगर आप प्याज खाते हो ना तो प्याज को भी बारीक काट कर इसमें आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए सभी सब्जियों और ब्रेड को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। और ये देखिए ब्रेड के पीस जो है ना वो टूटे नहीं हैं, ये देखिए। तो और ये अच्छे से थोड़ा सा बाइंड भी हो गया है।
और अगर आपको लग रहा हो कि ये बाइंड नहीं हुआ है तो आप एक चम्मच इसमें बेसन और मिक्स कर लीजिएगा। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो पैन में एक चम्मच हम तेल डालेंगे और इस तेल को पूरे पैन पर अच्छे से हम फैला लेते हैं। और जो नाश्ते का हमने मिक्स बनाया था उसे पैन में हम डाल देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब एक चम्मच या स्पैचुला ले लीजिए, उससे इसको पूरे पैन पर अच्छे से दबाते हुए फैला देंगे। ये देखिए जैसे पिज्ज़ा का बेस बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही बेस इसका हम तैयार करेंगे। और स्पैचुला से इसको किनारे से दबाते हुए बिल्कुल गोल शेप दे देंगे। ये देखिए बहुत आसानी से ही हो जाएगा और ऊपर से भी इसे हम चिकना कर देते हैं। ये देखिए तो लग रहा है ना बिल्कुल पिज्ज़ा जैसा बेस। और ये सब्जी और ब्रेड से बना है ना तो बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनेगा। अब लो फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट के लिए हम सिकने देंगे। तो तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं, खोलकर चेक करते हैं। तो ये देखिए ऊपर से बिल्कुल ये ड्राई हो चुका है और ये देखिए इसने पैन को भी बिल्कुल छोड़ दिया है। और ये देखिए बिल्कुल दिखा रहे हैं आपको, ये ड्राई हो चुका है। तो अब इसे हम पलटेंगे। तो पलटने के लिए एक प्लेट लेंगे, उसे पैन पर रखेंगे और इसे धीरे से हम पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया कलर आया है, बहुत अच्छे से ये सिक चुका है। अब वापस से पैन में एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को पूरे पैन पर हम फैला लेते हैं। और अब इसे दूसरी साइड से हम धीरे से पैन में डाल देंगे। और बच्चों के लिए इसे बना रहे हैं ना तो थोड़ा सा इस पर चीज़ भी ग्रेट कर देंगे, जिससे बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चे जो होते हैं ना वो सब्जियां खाना पसंद नहीं करते हैं, पर ज़रा सी चीज़ आप डाल देंगे ना तो बच्चे इसे दौड़ कर खा लेंगे। तो वापस से इसे हम सिर्फ एक मिनट के लिए सेक लेंगे, जिससे जो चीज़ है ना वो मेल्ट हो जाएगी। तो तकरीबन एक मिनट हो गए और ये देखिए फ्रेंड्स चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। तो गैस को हमने बंद कर दिया है। ऊपर से थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे और थोड़ा सा इस पर हमने ऑर्गेनो भी डाल दिया है। तो ये हमारा देसी पिज्ज़ा बनकर तैयार है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और अब इसके हम पीस करेंगे। तो यहाँ पर पिज्ज़ा कटर से हम पीस कर लेते हैं। आप किसी तेज़ धार वाले चाकू से भी इसके पीस कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से इसके पीस हो रहे हैं। तो अभी ये काफ़ी गर्म है, जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना तो आप पीस करिएगा ना तो बहुत अच्छे से इसके पीस हो जाएंगे। तो ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty है। इसका टेस्ट बेसन के चीले जैसा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही healthy है। ढेर सारी सब्जियों के साथ इसे बनाया है। अगर आपके बच्चे सब्जियां नहीं खाते तो आप इस तरह से उन्हें सब्जियां बनाकर खिला सकते हैं। तो कैसी लगी आपको आज के ये मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार तो इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। आपके घर में बच्चों से बड़े सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा।
उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.